The StatisticalInterpretation. इस लेक्चर में हम आ, देखेंगे कि साई को आप किस तरह से इंटरप्रेट कर सकते हैं। X of t Newton second law solve करने के बाद एक्स ऑफ टी अगर आपको मिलता है तो आपको वाज़ेह तौर पे पता है कि आप कोई भी टाइम पुट करें उस टाइम पे कॉरस्पॉन्डिंग पार्टिकल की पोजीशन क्या है वो आपको ये फंक्शन बनाएगा एक्स ऑफ टी। लेकिन WaveFunction हमें क्या बताता है, what is the और WaveFunction बेसिकली हमारे पास है क्या? जबकि पार्टिकल अगर आप देखें वो कुछ ऐसी चीज़ है जो समथिंग लोकलाइज्ड है, आप उसकी बाउंड्रीज ड्रॉ कर सकते हैं और आ, उसकी हदूद को आप देख सकते हैं। लेकिन WaveFunction जो जैसे कि नाम वो सजेस्ट करता है कि something spread in the space, तो ये किस तरह से एक पार्टिकल की स्टेट को रिप्रेजेंट कर सकता है WaveFunction, ये हमारे पास सेट ऑफ क्वेश्चन है। और जैसे कि स्टार्टिंग में मैंने कहा एक्स ऑफ टी के बारे में कोई डाउट नहीं है कि आप टाइम उसमें पुट करें उसे कॉरस्पॉन्डिंगली आपको बता देगा कि आ, किस कोऑर्डिनेट पे पार्टिकल मौजूद है। लेकिन साई हमें कैसे आ, बताएगा कि पार्टिकल की स्टेट क्या है? तो इसका आंसर हमें मिलता है Born's StatisticalInterpretation of psi. और ये इंटरप्रिटेशन हमें ये कहती है कि साई हमें इटसेल्फ नहीं, हमें कुछ नहीं हमारे लिए यूज़फुल, जो यूज़फुल क्वांटिटी है हमारे पास इस केस में, इंटरप्रिटेशन के केस में, वो है इसका साई का मॉडुलस स्क्वायर। साई हमारे पास होगा एक कॉम्प्लेक्स फंक्शन होगा, ठीक है। तो कॉम्प्लेक्स फंक्शन जो कि एक्स ऑफ टी का फंक्शन है, तो उसका आपने मॉडुलस स्क्वायर लेना है। मॉडुलस स्क्वायर अगर आपने कॉम्प्लेक्स पढ़ा है तो वो होता है स्टेरिक, ये कॉन्जुगेट है, और इज इक्वल टू आपके पास बन जाएगा ये मॉडुलस स्क्वायर। ये तो मॉडुलस स्क्वायर हमारे पास होगा probability of finding particle at point x at time t, ठीक। तो एक्स ऑफ टी हमें क्या बताता था कि आप उसमें टाइम पुट करें, ठीक है, टाइम पुट करें, उसके कॉरस्पॉन्डिंगली वो उसकी पार्टिकल की पोजीशन स्टेट बता देगा, ये पोजीशन है हमारे पास इस केस में। जबकि हम यहाँ पे साई से इंटरप्रिटेशन नहीं लेंगे, हमारे पास साई स्क्वायर यानी कि मॉडुलस स्क्वायर है, और वो इंटरप्रिट ये कहता है कि पॉइंट पी पे, लेट से हमारे पास ये पॉइंट एक्स पे, ये एक्स पॉइंट है, at given time t particle के पाए जाने की यहाँ पे प्रोबेबिलिटी क्या है, ये इसकी जो इंटरप्रिटेशन है। और अगर आपने एक पॉइंट पे प्रोबेबिलिटी नहीं फाइंड किया थी, जो पॉइंट यूज होता है हमारे पास वो कोई इंटरवल लिया जाता है कि इस रीजन के अंदर, यानी कि zero point two D x के अंदर या ज़ीरो पॉइंट थ्री या ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन, इतने लिमिट के अंदर, इतने डी एक्स के अंदर हमारे पास प्रोबेबिलिटी क्या, तो ये लिमिट दी जाती है ए से बी तक। ए से बी तक जो पार्टिकल के पाए जाने की प्रोबेबिलिटी वो हम इस तरह से फाइंड आउट करेंगे कि डी एक्स के को ये साई मॉडुलो स्क्वायर को इंटीग्रेट कर देंगे ए बी तक, ठीक है। तो ये हम जैसे मैं लिखा हुआ finding particle between A and B at time T, तो इसको ग्राफिकली हम ये शो करेंगे। तो आप प्लॉट करें इसको वाई एक्सिस पे, ये मॉडुलो स्क्वायर है, तो मॉडुलो स्क्वायर हमारे पास हमेशा ये पॉजिटिव क्वांटिटी होगी, तो ये पॉजिटिव क्वांटिटी आपको दिखा रहा है कि एक्स एक्सिस का जो पॉजिटिव रीजन है। तो ये जो इंटीग्रेशन होगी आप देख लें कि ये हाइट है और ये हमारे पास सॉर्ट ऑफ विड्थ है, क्योंकि ये फंक्शन जो है हमारे पास वो कांस्टेंट नहीं है, इस वजह से आपको जब एरिया लेना होता है नॉन कांस्टेंट फंक्शन का तो आप इंटीग्रेट करते हैं इस लिमिट्स के अंदर ए से लेके बी तक। तो ये मैंने रेड में शो किया गया है। ये हमारे पास बेसिकली क्या है, एक नंबर जो कि प्रोबेबिलिटी है। ये हमें बताएगा कि ए से बी तक पार्टिकल के पाए जाने की प्रोबेबिलिटी क्या है। और अगर आप वैसे पॉइंट टू पॉइंट इसको इंटरप्रेट करें, जैसे पॉइंट ए है, इस पॉइंट पे देखें, ये WaveFunction बता रहा है कि इस पॉइंट ए पे पार्टिकल के पाए जाने की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है as compare to C, as compare to B. B तो टोटली हमारे पास प्रोबेबिलिटी ज़ीरो है। तो ये हमारे पास इंटरप्रिटेशन है। तो न्यूटन लॉ सेकंड लॉ आप सॉल्व करते हैं तो आपके पास आता है with the help of initial condition, आपके पास आ जाता है x as a function of time. आप सिर्फ टाइम पुट करें, एग्जैक्टली आपको बता देगा पार्टिकल की क्या पोजीशन है, एग्जैक्ट, कोई प्रोबेबिलिटी नहीं, एग्जैक्ट बता देगा आपको। लेकिन हमें QuantumMechanics में किस तरह से हमें इंफॉर्मेशन मिलेगी, वो मिलेगी कि आप एक प्रोबेबिलिटी आपको मिलेगी इंटरवल में कि इस पॉइंट इधर से लेके इधर तक पार्टिकल के पाए जाने की प्रोबेबिलिटी ये है। तो इस तरह से हमारे पास एक kind of indeterminacy QuantumMechanics में नज़र आती है कि क्लासिकल मैकेनिक्स में तो एग्जैक्टली आपको एक नंबर मिल जाएगा, कोई नहीं प्रोबेबिलिटी, सिर्फ आपको बताएगा हंड्रेड परसेंट पार्टिकल ये इस कोऑर्डिनेट पे है, यहाँ पे मौजूद है। लेकिन QuantumMechanics जो सिर्फ हमें सब कुछ ज़्यादा कुछ बता सकती है वो है हमारे पास प्रोबेबिलिटी, ठीक है, स्टैटिस्टिकल इन्फॉर्मेशन है हमारे पास। यहाँ फलां जगह पे पाए जाने की प्रोबेबिलिटी ज़ीरो पॉइंट नाइन है, यहाँ पे पाए जाने की प्रोबेबिलिटी मे बी ज़ीरो पॉइंट एट है, ज़ीरो पॉइंट सेवन है, एंड सो ऑन। हमें हंड्रेड परसेंट हमें नहीं बताता। तो यहाँ से क्वेश्चन एक अराइज होता है वो ये, is it fact of nature और डिफेक्ट ऑफ थ्योरी। थ्योरी हमारे पास जो है वो उसका डिफेक्ट है, वो लिमिटेड है, या फिर ये फैक्ट ऑफ नेचर है, ये क्वेश्चन अराइज होता है जो डिबेट जहाँ से स्टार्ट होती है। और इसको इसको देखने के लिए, स्कूल ऑफ थॉट्स को देखने के लिए एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि किस तरह से आप इस चीज़ को, डिफेक्ट को या इंडिटर्मिनेसी को एक्सप्लेन कर सकते हैं। वो ये है, suppose we find particle at C, ठीक है, लेट्स से हम हमने मेजरमेंट की, मेजरमेंट करने के बाद हमें जो पार्टिकल मिला है वो है एट सी, ठीक। अब क्वेश्चन हमसे हम ये पूछते हैं, where was a particle before measurement, कि मेजरमेंट करने से पहले पार्टिकल कहाँ मौजूद था, ठीक है। तो हमें QuantumMechanics क्या बताए अब, अब, कि इसकी इंटरप्रिटेशन क्या हो सकती हैं पॉसिबल, वो तीन है, ठीक है। एक तो रियलिस्टिक रियलिस्टिक अप्रोच है, रियलिस्ट अप्रोच है, और ये स्कूल एक स्कूल ऑफ थॉट है, और वो ये कहते हैं हमारे पास the particle was at C, कि पार्टिकल मेजरमेंट से पहले भी सी पे मौजूद था।
अगर ऐसा है तो फिर थ्योरी ने हमें क्यों नहीं बताया? हमें सिर्फ उसने ये बताया कि पार्टिकल सी पे लेट से पाए जाने की प्रोबेबिलिटी है ये फिफ्टी परसेंट, ठीक है। तो अब थ्योरी ने हमें नहीं बताया कि हंड्रेड परसेंट सी पे है, तो इसका मतलब ये है कि ये फैक्ट ऑफ नेचर नहीं है, बल्कि ये रिफ्लेक्ट करता है हमारी इग्नोरेंस को, और इस वजह से जो साई है वो होल स्टोरी नहीं है, बल्कि इसमें कमी है। ये हमें पूरी इन्फॉर्मेशन नहीं बताया, जबकि पार्टिकल सी पे था, इसको बताना चाहिए था कि पार्टिकल एट सी पे है। तो इस सिंपल क्वेश्चन का आंसर नहीं दे पाए, हंड्रेड परसेंट नहीं बता पाए, तो हमारे पास इसका मतलब है कि ये साई होल स्टोरी नहीं है। आ, अगर हम इसके साथ कोई और हमारे पास इंफॉर्मेशन मिल जाए जो कि यहाँ पे मिसिंग है, साई में नहीं है, जिसको हिडन वेरिएबल्स कहा जाता था उस वक्त, तो वो मिल जाए तो फिर हम हंड्रेड परसेंट बता सकते थे कि साई पार्टिकल सी पे है। तो ये स्कूल ऑफ थॉट है जो कि आइंस्टाइन जिससे ज़्यादा इंप्रेस था, बल्कि उसी का इनिशिएट किया था कि जो थ्योरी है लिमिटेड है, साई हमारे पास होल स्टोरी नहीं है, पार्टिकल पहले सी पे मौजूद था लेकिन हमें साई ने QuantumMechanics ने नहीं बताया, सिर्फ QuantumMechanics ने क्या बताई कि ये प्रोबेबिलिटी है जनाब सी पे पार्टिकल के पाए जाने की। दूसरी अप्रोच है orthodox, the particle was not really at really anywhere, ठीक है, ये ऑर्थोडॉक्स है। तो पार्टिकल कहीं पे मौजूद नहीं था, बल्कि it was act of measurement that force the particle to take a stand, कि आपने जब मेजर किया तो मेजर करने के बाद, मेजर करने का मतलब ये है कि आपने पार्टिकल को मजबूर किया कि वो अपना एक स्टैंड ले, किसी, किसी पॉइंट पे अपने आप को जाहिर करे, ठीक है। और तभी, तभी से तो मेजरमेंट जो है एक क्रूशल टॉपिक है जिसके बारे में काफ़ी डिस्कस किया जाता रहा है और डिस्कस किया जाना चाहिए। तो मेजरमेंट के बारे में अगर कुछ एक क्रूशल स्टेटमेंट कही जाए, अहम स्टेटमेंट, तो वो ये है कि जो मेजरमेंट है ना सिर्फ सिस्टम को डिस्टर्ब करती है बल्कि उसको समहाउ प्रोड्यूस भी करती है, ठीक है। तो पहले पार्टिकल कहीं पे सी पे मौजूद नहीं था, कहीं भी नहीं था, लेकिन जैसे हमने मेजर किया तो वो पार्टिकल ने एक जगह पे अपने आप को रिवील किया, एक जगह पे उसको स्टैंड लेने पे मजबूर किया। तो इसको हम व्यू कहते हैं कोपेनहेगन इंटरप्रिटेशन है, और ये स्कूल ऑफ थॉट है जिससे जो बोहर और आ, इसके फॉलोअर्स के था। और अब तक जितनी हमारी अंडरस्टैंडिंग डेवलप हुई है QuantumMechanics में, तो यही हमारे पास जो वाइडली एक्सेप्टेड पोजीशन है फिजिसिस्ट की, इसको ही लेके चलते हैं और यही कहते हैं कि हमारे पास जो पार्टिकल मेजरमेंट से पहले पार्टिकल कहीं पे मौजूद नहीं था, बल्कि उसके मेजरमेंट ने उसको मजबूर किया कि आपको जो वो एक अपना स्टैंड ले, और ना सिर्फ मेजरमेंट आपको पोजीशन मेजर करने में हेल्प करती है बल्कि वो सिस्टम को डिस्टर्ब करती है। तो ये हमारे पास वाइडली एक्सेप्टेड जो थॉट, स्कूल ऑफ थॉट है। एक तीसरी भी हमारे पास स्टैंडिंग है, वो ये है एग्नोस्टिक। वो कहते हैं रिफ्यूज टू आंसर, वो कहते हैं इसका भी जवाब नहीं दिया जा सकता। वो कैसे?
कि आप क्या कह रहे हैं कि ऐसी बारे में ऐसी क्वेश्चन पूछ रहे हैं जिसको आप टेस्ट के टेस्ट ही नहीं कर सकते। It is a metaphysics to worry about something that can not by its nature be tested. कि आपने पूछा है कि भाई मेजरमेंट से जो पार्टिकल पहले कहाँ था, ठीक है। अब आपको पता कैसे चलेगा कि मेजरमेंट से पार्टिकल कैसे पहले कहाँ था? वो मेजर करके, मेजर किए बगैर आप आंसर नहीं दे सकते। तो इस तरह का एक क्वेश्चन पूछना कि पार्टिकल जो है वो मेजरमेंट से पहले कहाँ था, जबकि आप मेजरमेंट किए बगैर नहीं बता सकते। वो जैसे ही आप मेजरमेंट करते हैं तो मेजरमेंट करने के बाद इस तरह की आपके पास कोई सिचुएशन या कोई सिस्टम नहीं रहा था जिसे हम कहें बिफोर the measurement, ठीक। तो ऐसी क्वेश्चन के बारे में हम सोचे जा सोच रहे हैं जो कि टेस्ट नहीं किया जा सकता, सिर्फ एक लिए है कि जानने का तरीकाकार है कि पार्टिकल पहले पार्टिकल मौजूद कहाँ है, वो सिर्फ मेजरमेंट ही है। तो इस तरह के क्वेश्चन को हम मेटाफिजिक्स कहते हैं की कैटेगरी में डाल देते हैं कि उनको टेस्ट नहीं किया जा सकता। तो काफ़ी अरसे तक जो है ना फिजिक्स जो ऑर्थोडॉक्स को एडवोकेट करते रहे, लेकिन जैसे कोई अग्रेशन डिबेट होती, एग्रेसिव डिबेट में जाते तो वो फ़ौरन एग्नोस्टिक अप्रोच पे आ जाते वो और उसी वक्त ही जो है डिबेट टर्मिनेट कर देते। काफ़ी अरसे तक हाफ एंड सेंचुरी ये डिबेट होती रही, लेकिन 1964 में बेल ने रूट आउट कर दिया एग्नोस्टिज्म को, ठीक है। तो इसने बेल ने एक एक्सपेरिमेंट डिज़ाइन किया जो कि हमें बताता था कि पीरियड टू जो उसकी एक पर्टिकुलर उसने एक ऑब्जर्वेबल बनाया, ये क्या है वो हम जाके देखेंगे बाद में, कि वो ये बता सके कि मेजरमेंट से पहले पार्टिकल की पोजीशन जो है एक पर्टिकुलर पॉइंट पे थी या नहीं थी, ठीक है। तो फिर डिबेट किस में रह गई, एग्नोस्टिज्म चला गया, डिबेट है कि वन और टू में। तो ये जो डिबेट है BellsTheorem क्या है ये तो हम आखिर में जाके देखेंगे कि अब अप्रिशिएट तभी हम कर पाएंगे जब QuantumTheory पढ़ लेंगे हम इसको। लेकिन इसका रिजल्ट ये था, it turns out that orthodox is correct and quantum mechanics is a complete theory. तो ऑर्थोडॉक्स अप्रोच बिल्कुल करेक्ट है और साई हमारे पास जो है वो कंप्लीट स्टोरी है, और जो आपके पास वो इनडिटर्मिनेंसी है, जो प्रोबेबिलिस्टिक नेचर है, वो वो असल में नेचर में इनहेरेंट है, ठीक है, वो नेचर में इनहेरेंट है। और साई हमारे पास यही है जो कि हम मैक्सिमम चीज़ बता सकते हैं कि पार्टिकल के पाए जाने की पोजीशन की एक पर्टिकुलर पोजीशन पे प्रोबेबिलिटी क्या है, ठीक है। तो ये ये इनडिटर्मिनेसी थ्योरी में डिफेक्ट नहीं है बल्कि फैक्ट ऑफ नेचर है। अब सेकंड क्वेश्चन अराइज होता है जिसमें डिबेट नहीं है बल्कि वाइडली एक्सेप्टेबल है ये थॉट और इसमें सारा एग्रीमेंट है। What if I made second measurement immediately after the first. तो जैसे ही आपने सेकंड मेजरमेंट की इमीडिएटली आफ्टर द फर्स्ट तो आपके पास क्या रिजल्ट मिलेगा? हर मरतबा आपको डिफरेंट रिजल्ट मिलेगा या या फिर आपको सेम रिजल्ट मिलेगा। तो इस पे सारे एग्री हैं कि आपके पास जो रिपीटेड मेजरमेंट होती हैं must return the same answer. तो आप जब कभी एक पहली मेजरमेंट कर ली तो दूसरी मेजरमेंट हमेशा हमें immediately after the first measurement आपको हमेशा सेम रिजल्ट देगी। लेट से आपने पहली मेजरमेंट की, आंसर है आपके पास कि पार्टिकल सी पे मौजूद है, तो इमीडिएटली आप दूसरी मेजरमेंट करें तो आपको सी पे मिलेगा, तीसरी मेजरमेंट करेंगे आपको पार्टिकल सी पे मिलेगा, ठीक। और इसके पीछे आइडिया ये है हमारे पास कि आप जब मेजर करते हैं सिस्टम को तो आप हम जो WaveFunction है उसको रेडिकली अलग वो चेंज कर देते हैं आप, ठीक है, और वो पहले WaveFunction मौजूद नहीं हो जाता जो होता जो कि मेजरमेंट से पहले होता है। तो हम इसे कहते हैं first measurement collapse the wave function to have a peak at C. तो लेट से हमारे पास जो पहले WaveFunction था वो स्प्रेड था थ्रू आउट स्पेस में, जैसे ये था हमारे पास, ये स्पेस में देखें स्प्रेड है, कहीं ऊपर है कहीं नीचे, लेकिन जैसे हमारे पास सी पे वो हम पार्टिकल मेजर करेंगे तो फिर अब जो WaveFunction हमारे पास आएगा उसकी शक्ल कुछ इस तरह से होगी कि हमारे पास सी पे पीक मिलेगी, बाकी जगहों पे प्रोबेबिलिटी उसकी ज़ीरो हो जाएगी। तो यहाँ पे हमारे पास two distinct kind of physical process हैं। एक ऑर्डिनरी प्रोसेस है जिसमें हमारे पास WaveFunction इवॉल्व होता है, जो मैंने आपको प्रीवियस डायग्राम में शो किया, और एक होता है WaveFunction मेजरमेंट के फ़ौरन बाद। ठीक। तो यहाँ से आपने देखा कि हमारे पास जो QuantumMechanics में WaveFunction जो सेंट्रल पार्ट है और उसकी जो इंटरप्रिटेशन है हमें वो प्रोबेबिलिस्टिक प्रोबेबिलिटी है। तो हमें StatisticalInterpretation के लिए एक थोड़ा सा रिवाइज करना पड़ेगा प्रोबेबिलिटी के कॉन्सेप्ट्स को। थोड़ी से हट के हम नेक्स्ट लेक्चर में अब प्रोबेबिलिटी को डिस्कस करेंगे और उसके फंडामेंटल्स कैसे डेवलप करेंगे, फिर दोबारा हम QuantumMechanics पे आ जाएंगे।